स्वागत है आपका weekly current affairs में। शुरू करते हैं आज का प्रश्न।
30 दिसंबर को पीएम मोदी अमृत भारत एक्सप्रेस ट्रेनों का उद्घाटन किया। पहली ट्रेन अयोध्या को किस स्टेशन से जोड़ेगी? A Varanasi, B Prayagraj, C Darbhanga, D Gaya. Answer Darbhanga. Explanation PM Modi ने मिथिलांचल के राम भक्तों को माता सीता की धरती सीतामढ़ी से भगवान राम की नगरी अयोध्या से जोड़ने के लिए अमृत भारत ट्रेन की सौगात दी है। ये ट्रेन समस्तीपुर रेलमंडल के दरभंगा से आनंद विहार के लिए एक जनवरी से अयोध्या होते हुए चलेगी। अगला प्रश्न, किसने अपनी आत्मकथा फोर स्टार्स ऑफ डेस्टिनी का अनावरण किया है? A general Manoj Pande, B general Dalbir Singh Suhag, C general M M Naravane, D chief marshal Rakesh Singh. Answer general M M Naravane. Explanation general M M Naravane ने अपनी आत्मकथा फोर स्टार्स ऑफ डेस्टिनी का अनावरण किया। ये किताब 2020 में लद्दाख गतिरोध के दौरान गलवान घाटी सैन्य झड़प के महत्वपूर्ण क्षण का खुलासा करती है। पूर्व सेना प्रमुख ने अपने संस्मरण में लिखा है कि अग्निपथ योजना ने सेना को आश्चर्यचकित कर दिया था और यह नौसेना और वायुसेना के लिए अचानक झटका था। जनरल नरवणे 31 दिसंबर 2019 से 30 अप्रैल 2022 तक सेना प्रमुख थे। अगला प्रश्न, हाल ही में सेबी किसे BSE के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त करने की मंजूरी दी है? A प्रमोद अग्रवाल, B Mehra Agarwal, C Abhijit Mukherjee, D Anand Dubey. Answer Pramod Agarwal. Explanation बाजार नियामक भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड सेबी ने बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज BSE के अध्यक्ष और सार्वजनिक हित निदेशक के रूप में प्रमोद अग्रवाल की नियुक्ति को मंजूरी दे दी है। BSE के बोर्ड द्वारा 13 दिसंबर को अग्रवाल की नियुक्ति को मंजूरी देने के बाद सेबी की मुहर लगी है। अगला प्रश्न,
हाल ही में किस राज्य सरकार ने गीग वर्कर्स के लिए पाँच लाख रुपए का दुर्घटना बीमा पेश किया है? A Bihar, B Paschim Bengal, C Telangana, D Karnataka. Answer Telangana. Explanation Telangana के मुख्यमंत्री रेवंत रेड्डी ने शनिवार को कहा कि राज्य सरकार खाद्य वितरण, कैब और ऑटो रिक्शा चलाने वाले जैसे श्रमिकों को पाँच लाख रुपए का दुर्घटना बीमा देने की घोषणा की। अगला प्रश्न, हाल ही में बिसलेरी ने किसे अपना ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? A Anushka Sharma, B Rashmika Mandanna, C Shilpa Shetty, D Deepika Padukone. Answer Deepika Padukone. Explanation Bharat के अग्रणी मिनरल वाटर ब्रांड बिसलेरी ने दीपिका पादुकोण को अपना पहला वैश्विक ब्रांड एम्बेसडर और नए बिसलेरी अभियान हैश ड्रिंक it up में शामिल किया है।
सोलहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? A doctor अरविंद पनगढ़िया, B Ritwik Ranjanam Pandey, C Nirmala Sitharaman, D doctor Subramanian Swamy. Answer doctor Arvind Panagariya. Explanation NITI Aayog के पूर्व उपाध्यक्ष और वर्तमान कोलंबिया विश्वविद्यालय के प्रोफेसर डॉक्टर अरविंद पनगढ़िया सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष के रूप में काम करेंगे।
ऋत्विक रंजनम पांडे को आयोग का सचिव नियुक्त किया गया है। केंद्र सरकार द्वारा गठित 16वां वित्त आयोग संघ और राज्यों के बीच करों के बंटवारे, राजस्व अनुदान और राज्य के वित्त आयोगों द्वारा की गई सिफारिशों के आधार पर राज्य में पंचायतों और नगर पालिकाओं के संसाधनों के संपूरण के लिए राज्य की संचित निधि को बढ़ने के लिए आवश्यक उपायों पर अपनी सिफारिश देगा। अगला प्रश्न।
इसरो द्वारा लॉन्च किए गए एक्स-रे पोलारिमीटर सैटेलाइट एक्सपोसैट का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? ए. वायुमंडलीय स्थितियों का अध्ययन, बी. ब्रह्मांडीय एक्सरे के ध्रुवीकरण का विश्लेषण, सी. अंतरिक्ष मलबे की निगरानी करना, डी. चंद्र सतह की विशेषताओं की जांच करना। आंसर ब्रह्मांडीय एक्सरे के ध्रुवीकरण का विश्लेषण। एक्सप्लेनेशन। इसरो ने नए साल के पहले ही दिन इतिहास रचते हुए एक्स-रे पोलारिमीटर सैटेलाइट एक्सपोसैट को श्रीहरिकोटा के सतीश धवन स्पेस सेंटर से लॉन्च किया। ये आकाशीय स्रोतों से एक्सरे उत्सर्जन के अंतरिक्ष आधारित ध्रुवीकरण माप में अनुसंधान करने वाला इसरो का पहला समर्पित वैज्ञानिक उपग्रह है। इससे ब्लैक होल्स और सुपरनोवा जैसी सुदूर चीजों की स्टडी के लिए लॉन्च किया गया।
सांबा जम्मू में दिव्यांगों के कौशल विकास, पुनर्वास और सशक्तिकरण के लिए समग्र क्षेत्रीय केंद्र crc का उद्घाटन किसने किया गया? A doctor Virendra Kumar, B Sheetal Nanda, C Manoj Sinha, D doctor Rohinika Sharma. Answer Manoj Sinha. Explanation. केंद्र शासित प्रदेश जम्मू और कश्मीर के उपराज्यपाल श्री मनोज सिन्हा ने समावेशिता और सशक्तिकरण की दिशा में एक महत्वपूर्ण प्रगति को प्रदर्शित करने वाले एक महत्वपूर्ण कार्यक्रम में दिव्यांगों के कौशल विकास, पुनर्वास और सशक्तिकरण के लिए समग्र क्षेत्रीय केंद्र crc के शुभारंभ के साथ crc सांबा जम्मू पंडित दीनदयाल उपाध्याय राष्ट्रीय शारीरिक दिव्यांगजनों के लिए संस्थान PDUNIPPD में स्मारक पट्टिका का अनावरण कर crc जम्मू का आधिकारिक उद्घाटन किया। अगला प्रश्न।
हाई स्पीड वंदे भारत ट्रेनों के स्लीपर संस्करण का नाम क्या है? A express Divya, B Vande Bharat express, C express Bharat, D Amrit Bharat express. Answer Amrit Bharat express. Explanation. High speed Vande Bharat ट्रेनों के स्लीपर संस्करण को अमृत भारत एक्सप्रेस कहा जाता है। अमृत भारत एक्सप्रेस का उद्घाटन 30 दिसंबर को उत्तर प्रदेश के अयोध्या से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया। इस ट्रेन में विभिन्न यात्रा आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए विशेष रूप से द्वितीय श्रेणी और स्लीपर श्रेणी के डिब्बे शामिल हैं। अगला प्रश्न। हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक ने कोटक महिंद्रा बैंक के अध्यक्ष के रूप में किसे मंजूरी दी है? A Uday Kotak, B C S Rajan, C Prakash Apte, D Ashank Singh. Answer C S Rajan. Explanation. भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई ने हाल ही में कोटक महिंद्रा बैंक के अंशकालिक अध्यक्ष के रूप में c s राजन की नियुक्ति को मंजूरी दे दी है, जो वित्तीय संस्थान के लिए एक महत्वपूर्ण विकास है। राजन का कार्यकाल 1 जनवरी 2024 को शुरू होने वाला है, जो दो वर्ष की अवधि तक चलेगा।
भारत का पहला पनडुब्बी पर्यटन किस राज्य में शुरू किया जाएगा? A Gujarat, B Orissa, C Kerala, D Maharashtra. Answer Gujarat. Explanation. Gujarat सरकार देश का पहला पनडुब्बी पर्यटन शुरू करने जा रहा है।
ये प्रोजेक्ट द्वारका शहर के तट पर एक छोटे से द्वीप बेट द्वारका के आसपास शुरू की गई है। इसके लिए गुजरात सरकार ने मझगांव डॉक लिमिटेड एमडीएल के साथ हाथ मिलाया है। इस प्रोजेक्ट के दिवाली 2024 से पहले शुरू होने की संभावना है। इस टूरिस्ट पनडुब्बी का भार लगभग 35 टन होगा और इसकी क्षमता 30 यात्रियों को ले जाने की होगी। अगला प्रश्न।
संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद द्वारा अफगानिस्तान में शांति के लिए किसे विशेष दूत बनाया गया है? A S Jaishankar, B Narendra Modi, C Hamid Karzai, D Joe Biden. Answer Hamid Karzai. Explanation अफगानिस्तान के पूर्व राष्ट्रपति हामिद करजई को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद द्वारा अफगानिस्तान में शांति के लिए विशेष दूत के तौर पर नामित किया गया है। चीन और रूस सुरक्षा परिषद में लाए गए इस प्रस्ताव पर मतदान से दूर रहे, जबकि तेरह देशों ने इस प्रस्ताव का समर्थन किया। गौरतलब है कि साल 2021 में तालिबान ने अफगानिस्तान की सत्ता पर कब्जा किया था। अगला प्रश्न।
रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने यूपी के किस शहर में बालिकाओं के लिए पहले सैनिक स्कूल का उद्घाटन किया? A Lucknow, B Moradabad, C Varanasi, D Mathura. Answer Mathura. Explanation रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह उत्तर प्रदेश में मथुरा के वृंदावन में बालिकाओं के लिए पहले सैनिक स्कूल संवेद गुरुकुलम सैनिक स्कूल का उद्घाटन किया। सरकार ने साल 2019 में इस तरह के 100 नए सैनिक स्कूलों की स्थापना की पहल की थी, जिनमें से 42 विद्यालय स्थापित किए जा चुके हैं। इसके तहत गैर सरकारी संगठनों, निजी, राज्य सरकारी विद्यालयों के साथ साझेदारी की गई है। अगला प्रश्न।
Skin care brand Nivea India ने किसे अपना नया प्रबंध निदेशक नियुक्त किया है? A Ayushi Kapoor, B Geeta Rajan, C Geetika Mehta, D Nidhi Saxena. Answer Geetika Mehta. Explanation skin care brand Nivea India ने हाल ही में गीतिका मेहता को अपना नया प्रबंध निदेशक नियुक्त किया है। गीतिका मेहता के पास एफएमसीजी क्षेत्र में दो दशकों से अधिक का अनुभव है। इससे पहले गीतिका दो दशमलव पाँच साल तक हर्षे इंडिया की प्रबंध निदेशक थी। अगला प्रश्न, हाल ही में भारत के किस संगठन द्वारा भारतीय शिक्षा जगत और उद्योगों के लिए संरचनात्मक विश्लेषण सॉफ्टवेयर फीस्ट बनाया गया है? A ISRO, B BHEL, C DRDO, D BARC. Answer ISRO. Explanation ISRO ने भारतीय शिक्षा जगत और उद्योगों के लिए संरचनात्मक विश्लेषण सॉफ्टवेयर फीस्ट बनाया है। इस सॉफ्टवेयर का उपयोग रॉकेट, विमान, उपग्रह, भवन आदि सहित विभिन्न प्रकार की संरचनाओं का परिमित तत्व विश्लेषण करने के लिए किया जाता है। फीस्ट सॉफ्टवेयर का निःशुल्क परीक्षण इसरो वीएसएससी वेबसाइट पर भी उपलब्ध है।
हाल ही में अधिनियमित भारतीय न्याय संहिता बीएनएस नामक आपराधिक संहिता के तहत हिट एंड रन मामलों में क्या जुर्माना और जेल की अवधि निर्धारित है?
ए पाँच लाख रुपये जुर्माना, पाँच साल की जेल। बी सात लाख रुपये जुर्माना, दस साल की जेल। सी दस लाख रुपये जुर्माना, सात साल की जेल। डी कोई जुर्माना नहीं, पंद्रह साल की जेल। आंसर बी सात लाख रुपये जुर्माना, दस साल की जेल। एक्सप्लेनेशन हाल में लागू हुए भारत न्याय संहिता बीएनएस में हिट एंड रन केस के लिए कड़े प्रावधान करते हुए उसमें दस साल की कैद और सात लाख रुपए जुर्माने की सजा का प्रावधान किया गया है। इसमें कोई शक नहीं, सड़क हादसों और लापरवाही से वाहन चलाकर होने वाली दुर्घटनाएं भारत में सबसे ज़्यादा होती हैं और उससे सबसे ज़्यादा लोग भी यहीं मरते हैं। अगला प्रश्न, जनवरी 2024 को ब्रिक्स समूह में शामिल होने वाले नए सदस्य कौन हैं? ए अर्जेंटीना, ब्राजील, दक्षिण अफ्रीका। बी मिस्र, इथियोपिया, ईरान, सऊदी अरब और संयुक्त अरब अमीरात। सी मेक्सिको, ऑस्ट्रेलिया, तुर्की। D Canada, Japan, Germany. Answer B मिस्र, इथियोपिया, ईरान, सऊदी अरब और संयुक्त अरब अमीरात। एक्सप्लेनेशन एक जनवरी 2024 को शामिल होने वाले नए सदस्य मिस्र, इथियोपिया, ईरान, सऊदी अरब और संयुक्त अरब अमीरात हैं। विस्तारित समूह को अक्सर ब्रिक्स प्लस कहा जाता है, हालांकि किसी आधिकारिक नाम की घोषणा नहीं की गई है। ब्रिक्स समूह शुरुआत में 2006 में ब्राजील, रूस, भारत और चीन द्वारा गठित किया गया था। 2010 में दक्षिण अफ्रीका को शामिल करने के साथ इसका विस्तार हुआ। अगला प्रश्न,
किस भारतीय राज्य ने 2024 के पहले दिन 108 स्थानों पर एक साथ सामूहिक सूर्य नमस्कार करने का गिनीज रिकॉर्ड बनाया? A Gujarat, B Karnataka, C Maharashtra, D Rajasthan. Answer A Gujarat. Explanation Gujarat में 1 जनवरी 2024 को नए साल का स्वागत करते हुए 108 स्थानों पर एक साथ सबसे अधिक लोगों द्वारा सूर्य नमस्कार करने का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया। सूर्य नमस्कार के दौरान सिर्फ मोढेरा सूर्य मंदिर में 2000 से ज्यादा लोग शामिल हुए। अगला प्रश्न, जनवरी 2024 में राजस्थान में भारत और संयुक्त अरब अमीरात के बीच आयोजित संयुक्त सैन्य अभ्यास का क्या नाम है? A desert storm 2024, B desert thunder 2024, C desert cyclone 2024, D desert mirage 2024। Answer C desert cyclone 2024। Explanation Bharat और संयुक्त अरब अमीरात के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास डेजर्ट साइक्लोन 2024 2 जनवरी से 15 जनवरी तक राजस्थान में निर्धारित है। दोनों देशों की सैन्य टुकड़ियों में 45 कर्मी भाग ले रहे हैं। अगला प्रश्न,
किसे हाल ही में एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार से सम्मानित किया गया? A Lal Krishna Advani, B S Jaishankar, C B R Kamboj, D Arun Sinha. Answer C B R Kamboj. Explanation Chaudhary Charan Singh Haryana कृषि विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर बी आर कंबोज को प्रतिष्ठित एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है।
कंबोज को यह अवार्ड कृषि विज्ञान के क्षेत्र में वैज्ञानिक और विस्तार विशेषज्ञ के रूप में उनके योगदान के लिए दिया गया। कर्नाटक के राज्यपाल थावर चंद गहलोत ने उन्हें ये पुरस्कार प्रदान किया।
हाल ही में स्वदेश दर्शन दो दशमलव शून्य योजना में किस वन्यजीव अभ्यारण्य को शामिल किया गया? ए डेब्रीगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य, बी कोटागढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य, सी हदागढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य, डी सुनाबिड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य। आंसर ए डेब्रीगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य। एक्सप्लेनेशन पर्यटन मंत्रालय ने डेब्रीगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य को स्वदेश दर्शन दो दशमलव शून्य योजना में शामिल किया है। स्वदेश दर्शन कार्यक्रम भारत सरकार के पर्यटन मंत्रालय द्वारा साल 2015 में शुरू किया गया था, जो 100 प्रतिशत केंद्रीय फंड की योजना है। डेब्रीगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य उड़ीसा के बरगढ़ जिले में हीराकुंड बांध, महानदी नदी के पास स्थित है। अगला प्रश्न।
प्रारंभिक आपदा चेतावनी के लिए राहत वाणी केंद्र का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? A Bihar, B Madhya Pradesh, C Uttarakhand, D Uttar Pradesh. Answer D Uttar Pradesh. Explanation Uttar Pradesh राज्य के मुख्य सचिव दुर्गाशंकर मिश्रा ने प्रारंभिक आपदा चेतावनी के लिए एक वैधशाला राहत वाणी केंद्र आरवीसी का उद्घाटन किया। इसका उद्देश्य प्रारंभिक आपदा चेतावनी देना, भविष्यवाणी करना, समय पर राहत वितरण सुनिश्चित करना और पीड़ितों को मुआवजे का सीधा लाभ हस्तांतरण सुनिश्चित करना है। इसे लखनऊ के लालबाग क्षेत्र में स्थापित किया गया है, जहां छह कर्मियों की एक टीम काम कर रही है। अगला प्रश्न, आईसीसी प्लस सर्टिफिकेशन हासिल करने वाली पहली कंपनी कौन बनी है? ए अदानी समूह, B Shriram chemical, C Reliance industry, D इनमें से कोई नहीं। Answer C Reliance industry. Explanation Reliance industry limited RIL की जामनगर रिफाइनरी ने आईसीसी प्लस प्रमाणित रासायनिक रूप से पुनर्नवीनीकरण पॉलीमर रिसाइकल्ड पॉलीमर्स का उत्पादन करने वाली भारत की पहली रिफाइनरी बन गई है। गुजरात राज्य में स्थित आरआईएल की जामनगर रिफाइनरी अब आईसीसी प्लस प्रमाणित हो गई है। आईसीसी प्लस अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक मान्यता प्राप्त प्रमाणन है। अगला प्रश्न,
विश्व ब्रेल दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? ए चार मार्च, बी चार जनवरी, सी चार फरवरी, डी एक जनवरी। आंसर बी चार जनवरी। एक्सप्लेनेशन विश्व ब्रेल दिवस प्रतिवर्ष चार जनवरी को मनाया जाता है। ब्रेल अंधों और दृष्टिबाधित लोगों के लिए एक स्पर्शनीय लेखन प्रणाली है। इस दिन का उद्देश्य नेत्रहीनों और दृष्टिबाधितों के लिए संचार पद्धति के रूप में ब्रेल के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाना है। अगला प्रश्न।
आत्मनिर्भर भारत उत्सव 2024 का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? A New Delhi, B Mumbai, C Kolkata, D Bengaluru. Answer A New Delhi. Explanation Bharat Mandapam New Delhi में आत्मनिर्भर भारत उत्सव 2024 का आयोजन किया जा रहा है।
आत्मनिर्भर भारत उत्सव 2024 की अध्यक्षता वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय द्वारा की जा रही है। इसका उद्देश्य एक जिला एक उत्पाद ओडीओपी पहल को बढ़ावा देने में महत्वपूर्ण प्रयासों और सफलताओं को मान्यता देना है। यह उत्सव 3 जनवरी से 10 जनवरी तक चलेगा। इस दौरान देश में आत्मनिर्भरता की दिशा में हुई प्रगति का प्रदर्शन किया जाएगा और एक जिला और एक उत्पाद ओडीओपी के विजेताओं को पुरस्कृत भी किया जाएगा। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस स्थान पर महर्षि वाल्मीकि हवाई अड्डे का उद्घाटन किया है? A Varanasi, B Gorakhpur, C Ayodhya, D Mathura. Answer C Ayodhya. Explanation. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अयोध्या में महर्षि वाल्मीकि हवाई अड्डे का उद्घाटन किया है। इस हवाई अड्डे के चरण एक को 1450 करोड़ रुपए से अधिक की लागत से विकसित किया गया है। इस हवाई अड्डे के टर्मिनल भवन का क्षेत्रफल 6500 वर्ग मीटर होगा। ये सालाना लगभग 10 लाख यात्रियों को सेवा प्रदान करेगा। अगला प्रश्न।
हाल ही में सरकार द्वारा लॉन्च किया गया प्रेरणा क्या है? ए. एक नया खेल गतिविधि कार्यक्रम, बी. एक अनुभवात्मक शिक्षण कार्यक्रम, सी. एक सरकारी रोजगार योजना, डी. एक छात्रवृत्ति पहल। आंसर बी. एक अनुभवात्मक शिक्षण कार्यक्रम। एक्सप्लेनेशन। प्रेरणा भारतीय शिक्षा प्रणाली के सिद्धांतों और मूल्य आधारित शिक्षा के दर्शन के अनुरूप है, जैसा कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में उल्लिखित है। प्रेरणा का मुख्य फोकस विद्यार्थियों में नेतृत्व गुणों का विकास करना है। अगला प्रश्न।
हाल ही में किस ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाज ने एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है? A Mitchell Starc, B David Warner, C Alex Carey, D Cameron Green. Answer B David Warner. Explanation. ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाज डेविड वार्नर ने एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है। इससे पहले डेविड वार्नर ने टेस्ट करियर से भी संन्यास की घोषणा की थी। डेविड वार्नर ऑस्ट्रेलियाई वनडे इतिहास में छठे सबसे ज्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी है। वार्नर ने अपने एक सौ इकसठ एक दिवसीय मैचों में 6,932 रन बनाए, जिसमें 22 शतक भी शामिल हैं। अगला प्रश्न। हाल ही में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने किस शहर में राष्ट्रीय सहकारी डेयरी संघ कार्यालय के नए कार्यालय भवन की आधारशिला रखी है? A Gandhinagar, B Jaipur, C Lucknow, D Palanpur. Answer A Gandhinagar. Explanation. केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने गांधीनगर में राष्ट्रीय सहकारी डेयरी संघ कार्यालय के नए कार्यालय भवन की आधारशिला रखी है। इस कार्यक्रम के दौरान अमित शाह ने 25 भारतीय राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के 37 विजेताओं को एनसीडीएफआई ई मार्केट पुरस्कार भी प्रदान किए। कर्नाटक मिल्क फेडरेशन नंदिनी, दिल्ली में मदर डेयरी और तमिलनाडु में एविन डेयरी प्लेटफॉर्म पर कारोबार के मामले में एनसीडीएफआई ई मार्केट अवार्ड्स के शीर्ष तीन विजेता थे। अगला प्रश्न।
India international jewellery trade show का सोलहवां संस्करण कहाँ आयोजित हो रहा है? A New Delhi, B Pune, C Chennai, D Mumbai. Answer D Mumbai. Explanation. केंद्रीय वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल ने 4 जनवरी 2024 को मुंबई में India international jewellery trade show IIJS 2024 का उद्घाटन किया।
ये ट्रेड शो 4 से 7 जनवरी तक Jio world convention centre BKC में और 5 से 8 जनवरी तक बॉम्बे एग्जीबिशन सेंटर गोरेगांव में आयोजित की जाएगी। श्री गोयल ने इस बात पर जोर दिया कि फैशन और आभूषणों का संयोजन भारत को दुनिया भर में एक पसंदीदा विवाह स्थल के रूप में स्थापित कर सकता है।
कादियाल साड़ियाँ किस राज्य से संबंधित है जिसे हाल ही में जीआई टैग मिला है? A Kerala, B Paschim Bengal, C Maharashtra, D Bihar. Answer B Paschim Bengal. Explanation राष्ट्रीय जीआई ड्राइव मिशन के एक भाग के रूप में पश्चिम बंगाल की कादियाल साड़ियों को भौगोलिक संकेत जीआई टैग प्रदान किया गया है। इसके साथ ही पश्चिम बंगाल के कुछ अन्य प्रोडक्ट को जीआई टैग दिया गया है, जिसमें सुंदरबन शहद, जलपाईगुड़ी जिले से काला नुनिया चावल, तंगेल और गोरोड शामिल है। अगला प्रश्न।
हाल ही में दिल्ली के रंग भवन सभागार में राम मंदिर राष्ट्र मंदिर एक साझी विरासत नामक पुस्तक का अनावरण किसने किया है? A Jagdeep Dhankhar, B Arif Mohammad, C Draupadi Murmu, D Govind Giri Maharaj. Answer B Arif Mohammad. Explanation Kerala के राज्यपाल आरिफ मोहम्मद ने दिल्ली के रंग भवन सभागार में राम मंदिर राष्ट्र मंदिर एक साझी विरासत नामक पुस्तक का अनावरण किया। इस पुस्तक विमोचन समारोह में विश्व हिंदू परिषद के अध्यक्ष आलोक कुमार और श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र के कोषाध्यक्ष गोविंद गिरी महाराज सहित प्रमुख हस्तियों ने भाग लिया। अगला प्रश्न।
सोमालिया के तट के पास अपहृत मालवाहक जहाज को बचाने के लिए किस विशिष्ट कमांडो इकाई ने ऑपरेशन चलाया? ए एस ए एस विशेष हवाई सेवा, बी नौसेना के जवान, C G I G N national gendarmerie intervention group, D Marcos. Answer D Marcos. Explanation मालवाहक जहाज एम वी लीला नोरफोक को 4 जनवरी की रात सोमालिया के तट के पास से अपहरण कर लिया गया था। भारतीय नौसेना के विशिष्ट कमांडो मार्कोस ने मालवाहक जहाज को साफ करने के लिए ऑपरेशन चलाया। पंद्रह भारतीयों सहित चालक दल के सभी 21 सदस्यों को बचा लिया गया है और वे सुरक्षित हैं। अगला प्रश्न, 2024 टी ट्वेंटी पुरुष क्रिकेट विश्व कप वेस्ट इंडीज और संयुक्त राज्य अमेरिका में कब आयोजित किया जाएगा? ए एक जून से 29 जून 2024, बी एक जून से 15 जून 2024, सी एक जुलाई से 15 जुलाई 2024, डी एक जुलाई से 29 जुलाई 2024। आंसर ए एक जून से 29 जून 2024। एक्सप्लेनेशन अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी ने 2024 टी ट्वेंटी पुरुष क्रिकेट विश्व कप के लिए समूहों की घोषणा कर दी है। ये टूर्नामेंट 1 जून से 29 जून 2024 तक वेस्टइंडीज और संयुक्त राज्य अमेरिका में आयोजित किया जाएगा। अगला प्रश्न।
जनवरी 2024 में बिम्स्टेक के महासचिव का पद किसने ग्रहण किया? A Mani Shankar Aiyar, B Lal Mani Tripathi, C Mukesh Yadav, D Indra Mani Pandey. Answer D Indra Mani Pandey. Explanation Bharat के वरिष्ठ राजनयिक राजदूत इंद्र मणि पांडे ने 4 जनवरी 2024 को ढाका में बहुक्षेत्रीय तकनीकी और आर्थिक सहयोग के लिए बंगाल की खाड़ी पहल बिम्स्टेक के महासचिव का पद ग्रहण किया।
केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस वर्ष तक मिशन शून्य कार्बन उत्सर्जन प्राप्त करने के उद्देश्य से भारतीय रेलवे के सहयोग के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर करने को मंजूरी दे दी है? ए 2030, बी 2035, सी 2040, D 2045। Answer A 2030। Explanation. 5 जनवरी 2024 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत और United State Agency for International Development USAID Bharat के बीच एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर करने को मंजूरी दे दी है। ये समझौता ज्ञापन 2030 तक मिशन शून्य कार्बन उत्सर्जन प्राप्त करने के उद्देश्य से भारतीय रेलवे के सहयोग के लिए है। इससे भारतीय रेलवे आयातित ईंधन जैसे डीजल, कोयला आदि पर निर्भरता कम कर सकेगा।
किस आईआईटी के शोधकर्ताओं ने कैंसर रोधी दवा कैम्प्टोथेसिन का उत्पादन बढ़ाने के लिए नाथापोडाइट्स निमोनियाना की पादप कोशिकाओं को संशोधित किया है? A IIT Mandi, B IIT Madras, C IIT Kanpur, D दोनों ए और बी। आंसर डी दोनों ए और बी। एक्सप्लेनेशन। आईआईटी मद्रास और आईआईटी मंडी के शोधकर्ताओं ने कैंसर रोधी दवा कैम्प्टोथेसिन का उत्पादन बढ़ाने के लिए एक पौधे की कोशिकाओं को संशोधित किया। कैंसर रोधी दवा कैम्प्टोथेसिन सीपीटी नाथापोडाइट्स निमोनियाना नामक लुप्तप्राय पौधे से बनाई जाती है। एक टन सीपीटी का उत्पादन करने के लिए लगभग एक हज़ार टन पौधे सामग्री की आवश्यकता होती है। इस पौधों की आबादी में 20 प्रतिशत की गिरावट आई है और यह आईयूसीएन की लाल सूची में है। अगला प्रश्न।
जनवरी 2024 में भारत और किस देश ने हाइड्रोकार्बन क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए? A Italy, B Guyana, C France, D Kenya. Answer B Guyana. Explanation. Bharat और गुयाना ने हाइड्रोकार्बन क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए। समझौता ज्ञापन हाइड्रोकार्बन क्षेत्र की संपूर्ण मूल्य श्रृंखला को कवर करेगा, जिसमें गुयाना से कच्चे तेल की सोर्सिंग, गुयाना के अन्वेषण और उत्पादन क्षेत्र में भारतीय कंपनियों की भागीदारी, कच्चे तेल शोधन के क्षेत्रों में सहयोग आदि शामिल हैं। अगला प्रश्न। भारत का खिलौना निर्यात 2014-15 में छियानवे मिलियन डॉलर से बढ़कर 2022-23 में कितना हो गया? A 126 million dollar, B 426 million dollar, C 326 million dollar, D 226 million dollar. Answer 326 million dollar. Explanation. Bharat का खिलौना निर्यात 2014-15 में छियानवे मिलियन डॉलर से बढ़कर 2022-23 में 326 मिलियन डॉलर हो गया। इसी अवधि में खिलौनों का आयात बावन प्रतिशत घटकर 332 मिलियन डॉलर से एक सौ उनसठ मिलियन डॉलर हो गया। भारत में बने खिलौनों की सफलता की कहानी पर एक केस स्टडी के अनुसार आयात शुल्क में वृद्धि और गुणवत्ता नियंत्रण जैसे उपायों के कारण खिलौनों के निर्यात में वृद्धि हुई और आयात में गिरावट आई।
2028 तक खिलौना निर्यात बढ़कर 3 बिलियन डॉलर होने की संभावना है। अगला प्रश्न।
भारत और किस देश ने अपने एक साल के इतिहास में अब तक का सबसे छोटा टेस्ट खेला है, जो 107 ओवर 642 गेंद में समाप्त हो गया? A West Indies, B Australia, C England, D दक्षिण अफ्रीका। आंसर डी दक्षिण अफ्रीका। एक्सप्लेनेशन। भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच केपटाउन में खेला गया दूसरा टेस्ट मैच 107 ओवर 642 गेंद में खत्म हो गया, जो इतिहास का अब तक का सबसे छोटा टेस्ट मैच बन गया। भारत ने न्यूलैंड्स टेस्ट सात विकेट से जीतकर श्रृंखला एक एक से बराबर कर ली, लेकिन इस प्रक्रिया में उन्होंने अपना ही रिकॉर्ड तोड़ दिया, जो पहले 2021 में इंग्लैंड के खिलाफ 842 गेंदों का था।